हेलो फ्रेंड्स, हमने अभी तक हाइड, शो और टॉगल के इफ़ेक्ट देख लिए हैं। इस वीडियो में मैं आपको JQuery के FadeIn Effect के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले मैं यहाँ से शो और टॉगल को डिलीट कर देता हूँ और यहाँ से जो हमारे ये बटन है इन्हें भी डिलीट कर देता हूँ। मैं सिर्फ यहाँ पे एक बटन रखता हूँ जिसकी वैल्यू मैं देता हूँ फेड इन और इसकी क्लास में मैं फेड इन ही लिख देता हूँ। मैं इस क्लास को कॉपी करता हूँ और यहाँ हाइड की जगह पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं फेड इन लिखता हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने फेड इन का आई कैप्स लिया है, इसे हम कैमल केस कहते हैं। मैं इसे सेव करता हूँ और अपने पेज को रिफ़्रेश करता हूँ। मैं यहाँ फेड इन बटन पर क्लिक करता हूँ। आप देख सकते हैं हमारा JQuery का कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है क्योंकि ये ऑलरेडी हमें शो हो रहा है। उसके लिए मैं यहाँ पे CSS में इसकी डिस्प्ले प्रॉपर्टी नन कर देता हूँ। इसे सेव करता हूँ और रिफ़्रेश। हमारा डिव यहाँ से हाइड हो चुका है। मैं इसे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। आप देख सकते हैं तीन सेकंड के अंदर हमारा डिव फेड इन हो गया है। मैं इसे फिर से रिफ़्रेश करता हूँ और क्लिक करता हूँ। हमारा FadeIn Effect सही से काम कर रहा है। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको JQuery के फेड आउट इफेक्ट के बारे में बताऊंगा। हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको रिसेंटली अपडेट मिलता रहे।